नमस्कार मित्रों जै मातादी दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों कैसे हैं आप सभी उम्मीद करते हैं कि माता रानी की क्रिपा से और भगवान सूर्य देव जी के आशीरवाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे और भगवान सूर्य देव महाराज जी से आपके लिए दोनों हाथ जोड़ कर विनती करते हैं खास अनुरोध करते हैं कि हे प्रभु सूर्य देवता आप सभी का भला करना और सभी सुख शान्ति प्रदान करना दोस्तों आज दोपहर बारहा आठवन बजे के बाद आपकी कुंडली में करेगा एक जबरदस्त बदलाव जी हाँ अगर आपके अंदर बरदाश्ट करने की क्षमता हो तभी आज की है वीडियो को देखना क्योंकि यह वीडियो आपको गरीब से अमीर रंग से राजा यानि की आपको करोडपती बना देंगे जी हाँ अगर आपको करोडपती बनी है तो आज की यह वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा क्योंकि यह वीडियो आपके लिए रामबान साबित होने वाला है जी हाँ और अगर यह बात जूट निकली तो हम पूरे 5 लख रुपय का इनाम देंगे जी हाँ क्योंकि आज की इस वीडियो में जितनी भी भविश्यवानी होने वाली है वह बिल्कुल 100% सटीक होने वाली है जी हाँ क्योंकि आज आज आपके जीवन में ऐसे परिवर्तन होने जा रहे हैं जिन्हें देख कर आपकी आँखों से जी हाँ आपके दोनों आँखों से खुशी के आँसू बहेंगे क्योंकि आपकी सभी परेशानियां दूर होगी चाहे वह परेशानी धन्दौलत को लेकर हो रूपय पैसे को लेकर हो घरद्वार को लेकर हो या फिर संतान या कोई अन्यप्रकार की परेशानिया आपके जीवन में ही लंबे समय से चली आ रही है तो आपकी वह सभी परेशानिया धीरे धीरे अब आपकी जिन्दगी से दूर होने वाली है जी हाँ, विग्ण हर्ता, ज्यान वबुद्धि के दाता, भगवान श्री गजानन्द जी आपकी परेशानियों को अंत करेंगे जी हाँ, लेकिन उसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है और वह काम है, इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना है, अगर आपने एंड तक वीडियो को देख लिया, तो तो आपकी जिन्दगी स्वर्ग से भी खूबसूरत बन जाएगी, जी हाँ, क्योंकि ऐ ऐसी ही कुछ बात हमने आज की इस वीडियो में बताया है, जी हाँ दोस्तों, ऐसा चमतकार आपकी जिन्दगी में पहली बार होगा, खजाने और पैसा से आपका पूरा घर भर जाएगा, जी हाँ दोस्तों, आपको सिर्फ ये दो काम आपको अपने जीवन काल में करनी है, फिर आपका भाग्य उदय अपने आप होने लगेगा, जी हाँ दोस्तों दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, ब्रम्हांड के दो बड़े देवताओं का चमतकार सीधा सीधा आपके घर पर आपके जीवन में काल में पढ़ने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, बड आपकी ही राशिपर इतना बड़ा चमतकार हो रहा है, पिछले जन्म में आप जरूर कुछ न कुछ पुन्य किये होंगे, तभी तो आपकी कुंडली में ऐसा योग बना, जी हाँ दोस्तों, यह आपके पिछले किये गए अच्छे पुन्य का फल है, जो कि दोस्तों, क्योंकि दोस्तों, आपकी कुंडली में एक ऐसा धन योग का निर्मान हुआ है, जो कि आप सीधे सीधे करोडों के मालिक बनने वाले हैं, यूं कहें तो अब आप राजा की तरह जिंदगी जीने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो आपकी जिंदगी को बदल स आएं, मुश्किलों का डट कर सामना करना, वो आपका काम है, आप हार मान लेंगे या डट कर उनसे सामना करेंगे, आप पर निर्भर करता है, देखिए दोस्तों, एक बात आप सभी को बता दें, पर यह बात आपको अपने जीवनकाल में हमेशा याद रखनी है, कि जब आ आप सफलता के राहों पर चल पड़ोगे, अपनी मंजिल की ओर निकल पड़ोगे, उस समय आपके रास्ते में आपको गिराने के लिए, पीछे खींचने के लिए, बहुत सारे ऐसे लोग आएंगे, और आपको कई सारे ऐसे मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, और अपसान को सफलता देते हैं, जी हाँ दोस्तों, यह बात आपको पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बता सकता, जो बात हम आपको इस वीडियो में और आगे बताने वाले हैं, जब आप सफलता की राहों में निकल पड़ेंगे, तो आपको परेशान करने के लिए, पीछे करते रहना है और continue अपने राहों पर चलते रहना है, बस आपको सफलता मिलने की देरी है, फिर देखना वही लोग आपके पीछे पीछे घूमने लगेंगे, जी हाँ दोस्तों, और यही प्रकृती का नियम है, चलिए आगे बढ़ते हैं, और बात करते हैं कि यह समय आपको कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है, और किस तरह से इन सभी अवसरों का लाब हुठानी है, कौन-कौन से कार्य अभी आपके लिए भाग्यशाली होंगे, किन-किन क्षेत्रों में लाब होगा, सब कुछ A2Z विस्तार से आज के वीडियो में बात करेंगे, आपको अपना थोड़ा सा समय निकाल कर इस वीडियो को अंत तक देखनी है, सबसे पहले भगवान भोलेनाथ और भगवान कुबेर महाराज जी के जो भी सच्चे भक्त उनका आशीरवात प्राप्त करना चाहते हैं, वे अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दें, और नीचे दिये गए क सच्ची श्रद्धा भाव से हर हर महादेव जैकुबेर महाराज जरूर लिखें, इससे आपके जीवन काल में दोनों की कृपा द्रिष्टी सदैव बनी रहेगी, आए दोस्तों अब बात करते हैं, आज का दिन आपके लिए भाग दोड़ भरा रहेगा, आप अपने रोज से आपका मन थोड़ा परेशान रहेगा, नव विवाहित जातकों के जीवन में किसी नए महमान की दस्तक हो सकती है, आपको अपने परिवार में सदस्यों के साथ मिलकर कुछ पारिवारिक समस्याओं को लेकर बातचीत आज का दिन आपके लिए किसी नए काम को करने के स्वास्थय संबंधित समस्याओं को लेकर आप परेशान रहेंगे, परिवार में सदस्यों के साथ आप कुछ काम को लेकर योजना बना सकते हैं, किसी संपत्ति संबंधित मामले में आप सावधान रहें, नहीं तो आपके साथ भोखा हो सकता है, परिवार में यदि कोई लजता दिख रहा है आज का दिन आपके लिए लंबे समय से रुके हुए काम को पूरा करने के लिए रहेगा आपका किसी प्रॉपर्टी को खरीदने का सपना पूरा होगा आप अपनी आय को बढ़ाने के स्रोतों पर पूरा ध्यान देंगे जिससे आपको मजबूती मिलेगी आप अपनी संतान को किसी एक्टिविटी में हिस्सा दिला सकते हैं जो आपके लिए लाभधायक रहेगी यदि आप से कोई कार्यक्षेत्र में कोई गलती हुई थी तो उसके लिए आपको अपने अधिकारियों से माफी मांगनी पड़ सकती है संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुश्खबरी सुनने को मिल सकती है आज का दिन नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है आपको अपने पिताजी के शारीरिक कष्ट को नजरंदाज करने से बचना होगा आपको प्रमोशन मिलने से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है कार्यक शेत्र में किसी की कही सुनी बातों में ना आए आप अपने धर्म का कुछ हिस्सा गरीबों की सेवा में लगाएंगे जिससे आपको मानसिक शान्ती मिलेगी आपकी तरक्की के नए नए मार्ग खुलेंगे लेकिन आप अपनी कुछ पुरानी गलतियों को लेकर परेशान रहेंगे घूमने के दौरान कोई महत्वपून जानकारी प्राप्त होगी आज का दिन आपके लिए समस्याओं भरा रहने वाला है आपके विरोधी कार्यक्षेत्र में आपके कामों में रोडा अठकाएंगे जो आपको परेशान करेंगे आप संतान की किसी बात को लेकर चिंतित रहेंगे और व्यवसाय में आपने यदि किसी को पार्टनर बनाया तो वह आपको धोखा दे सकता है आप अपने किसी मित्र से यदि धन उधार लेंगे तो वह भी आपको आसानी से मिल जाएगा आपको आपके परिवार में किसी सदस्य की ओर से कोई सर्प्राइज गिफ्ट मिल सकता है कार्यक्षेत्र में आपकी दी गई सलाह आपके बौस के आज का दिन आपके लिए कुछ नया करने के लिए रहेगा आपको परिवार के लोगों का पूरा सहयोग मिलेगा आप किसी धार्मिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं आप अपने मित्रों के साथ कुछ समय मौज मस्ती करने में व्यतीत करेंगे अपने यदि किसी सरकारी योजना में धन का निवेश किया था तो उससे आपको अच्छा लाभ मिलने की संभावना है परिवार में किसी सदस्य को यदि आपको कोई सलाह देंगे तो वह उस पर अमल आवश्यक करें आपके मान सम्मान में वृद्ध्य होगी आपका किसी नए घर मकान आदी को खरीदने का सपना पूरा होगा आज का दिन आपके लिए बाकी दिनों की तुलना में अच्छा रहने वाला है ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ मिलता दिख रहा है आपका कोई कानूनी मामला यदि लंबे समय से चल रहा था तो उसने आपको जीत मिलेगी परिवार में भाई वव बहनों में पारिवारिक संपत्ति को लेकर लडाई जगडे की स्थिती उत्पन्न हो सकती है आपको किसी नए काम को शुरुआत करना अच्छा रहेगा व्यवसाय में आप कुछ नए बदलाव करेंगे आप अपने कामों के साथ साथ अपने रूटीन को भी बहतर बनाए रखें विद्यार्थियों के उच्छ शिक्षा के मार्ग प्रशस्थ होंगे आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है आप अपने बिजनेस संबंधित यात्रा पर जा सकते हैं आपको वाहनों का प्रयोग सावधान रहकर करना होगा आपने यदि पहले किसी से कोई वादा किया था तो आपको उसे अवश्य पूरा करना होगा आपके पिताजी की कोई बात आपको बुरी लग सकती है आप दिल से लोगों का भला सोचेंगे लेकिन कार्यक्षेत्र में लोगों इसे आपका स्वार्थ समझ सकते हैं आपको अपने खर्चों का लेखा-जोखा रखना होगा परिवार में किसी विपरीत परिस्थिति में आपको शुभ सूचना मिल सकती है परिवार के लोग आपके काम में आपका पूरा साथ देंगे माता-पिता के आशीरवाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है आपको अपनी संतान की संगती की ओर विशेश ध्यान देना होगा विद्यार्थियों को भौतिक व मानसिक बहुत से छुटकारा मिलता दिख रहा है आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के लिहाद से कमजोर रहने वाला है आपका कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है आपको कोई बड़ा काम हाथ में मिलने से आपको व्यस्तता बनी रहेगी लेकिन नौकरी में कार्यरत लोगों को प्रमोशन मिलने की पूरी संभावना है इसलिए वह अपने कामों में डील न दे और जल्दबाजी बिलकुल न दिखाएं परिवार के सदस्यों को लेकर आप किसी धार्मिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं आप अपनी संतान के लिए किसी नए वाहन को लेकर आ सकते हैं आज का दिन आपके लिए सोचे समझे कामों को करने के लिए रहेगा मौसम का विपरीत प्रभाव आपके स्वास्थे पर पड़ सकता है आपका कोई लंबे समय से रुका हुआ काम फिर से शुरू हो सकता है व्यापार में आपने यदि पहले धन लगाया था तो आपको उससे अच्छा लाभ मिलेगा परिवार में किसी सदस्य की ओर से आपको कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है आपको अपनी माताजी से किये हुए बातें को पूरा करना होगा घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी नौकरी में कार्यरत लोगों को कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है आज के दिन आपको अपनी आर्थिक समस्याओं से निजात पाने के लिए एक व्यभार्य समाधान मिल सकता है और उसे लागू करने के लिए उचित दिशा में आप पहला कदम उठाएंगे पिछले कुछ समय से धन की समस्याओं ने आपकी नाक में दम किया हुए था परन्तु अब आप काफी हद तक इस पर काबू पापाएंगे हाला कि ये कदम कुछ मुशिकल हो सकता है परन्तु अंत में आप सही निर्णाय लेंगे जो की काफी हद तक आपकी आर्थिक समस्याओं से आपको मुक्ति दिलाएगा और आप आर्थिक समस्या से बाहर आपाएंगे आज का दिन संकेट दे रहा है कि आज आप खूब आनंद उठाएंगे लेकिन बहतर यही होगा कि सुबह कुछ समय निकाल कर अपने कल के शेश कार्यों को पूरा कर लें अपने कारेकर्म की योजना अपने परिजनों के कारेकर्म के अनुसार ही बनाएं ताकि बाद में कोई घलत फहमी या समस्या ना आए आप भावनात्मक रूप से बिलकुल शक्तिशाली है आपको इस मौके का प्रयोग अपने संपर्क में आने वाले हर व्यक्ति के लिए प्यार और देखभाल दिखाने के लिए करना चाहिए लेकिन आपको यह सब करने से पहले मेडिटेशन करके अपनी क्षमता को कोई रास्ता देना चाहिए अगर आप मूड में हैं तो अपनी इस उर्जा का उपयोग अतिरिक्त एक्सरसाइज करके भी कर सकते हैं आप अपने रिष्टे में एक नए आयाम की तलाश करने जा रहे हैं आपके पार्टनर का व्यवहार हाल फिल हाल काफी उल्जन भरा रहा है लेकिन आज शायद आपको इसका जवाब मिल जाएगा अब यह आपके उपर निर्भर होगा कि आप इस सूचना को कैसे लेते हैं आपके लिए सुझाव यह है कि कोई भी फैसले लेने से पहले गहराई से सोच ले जो अकेले हैं उन्हें किसी भी नए आदमी के साथ अपना संबंध शुरू करने से पहले सावधान रहना चाहिए आज आप सबसे बड़े ग्राहकों में से एक के साथ अपने सौधे को अंतिम रूप दे सकते हैं उनके साथ एक लंबी अवधी के अनुबंध पर आप हस्ताक्षर करने के लिए आगे बढ़े ग्राहक वित्तिय संसाधनों से परिपूर्ण है जिससे की आपके कार्यालय पर वित्तिय बोज कम होगा आपको अगर ग्राहकों से और सौधे लेने है तो आपको अपने सामान्य ज्यान का अच्छा परिचय देना होगा और साथ ही साथ उन्हें एक अच्छी व्यापारिक सेवा देनी होगी प्रयास करने वाले भी पहले व्यक्ति बने और उसका श्रे लेने में भी आगे रहें पौके अपने आपको ज्यादा ना थकाएं और कम महत्वपूर्ण विशयों के लिए अधिक मेहनत ना करें दूसरों को अच्छी न लगने वाली बातें कहकर उनका दिल ना दुखाएं हर रोज एक कप कॉफी आपके दिल के लिए बहुत अच्छी है मुलेठी की चाए भी फाइदेमंद रहेगी इससे आपके पेट की स्थिती भी ठीक रहेगी अगर आप पेपदार्थों जैसे चाए, कौफी आदी की मात्रा बढ़ाते हो तो आपको पानी की मात्रा भी बढ़ानी चाहिए आपके शरीर के सभी अंग सुचारू रूप से काम करें इसके लिए अगर रोज न हो सके तो सप्ता हमें एक दिन योग के लिए जरूर रखें जो अभी अकेले हैं, उनके जीवन में एक नए संबंध की आहट सुनाई दे रही है लेकिन अहम और दूर की न सोच पाने के चलते इस रिष्टे के आगे बरहने में दिक्कतें आ सकती हैं इसके कारण आपके वर्तमान संबंध में भी परिशान अगर आप पहले से किसी के साथ हैं, तो यह सही समय है कि आप इस संबंध को अगले स्तर पर ले जाने या इसे खातम करने के बारे में सोचें इन में से किसी भी स्थिती में, संबंध के मामले में आज बढड़े बदलावों की संभावना है आज के दिन आपको अपने सहकर्मियों के साथ सतरकता बरतनी जरूरी है कुछ तरक वितरक और विवाद के कारण आपके दफ्तर का माहौल कहराब हो सकता है इसलिए बेफाल्तु के वाद विवाद से अपने को बचा कर रखे आज के दिन कुछ क्षेत्रों में उच्च अधिकारियों से आपके विचार अलग हो सकते है हाला कि धातु या कृषि उत्पाद में निवेश आपके लिए फाइदेमंद साबित हो सकता है आपका व्यक्तित्व प्रतिभाशाली और प्रभावी है जो आज आपके हितेशियों तथा विरोधियों सहित सब के सामने आएगा अपने शुभ चिंतकों की बातों पर ध्यान दे और बाकी सब बातों की उपेक्षा कर दे आपके बड़दे आपका साथ देंगे और जीवन के महत्व पूर्ण लक्षियों पर ध्यान फोकस करने में आपकी मदद करेंगे वहन चलाते समय सावधान रहें और ध्यान से चलाएं सड्डेच पर गाड़ी चलाते हुए अतिरिक्त सावधानी रखें छोटी मोटी दुरगटना हो सकती हैं लेकिन अगर आप सावधान रहें तो इससे बच सकते हैं मोध्धों और स्पीड ब्रेक से सावधान रहें गाड़ी धीरे चलाएं हो सके तो बिन किसी काम के बाहर घूमने से बचें अपना काम खातम करके घर पर आराम करें आपको कहीं न कहीं ये महसूस होना शुरू हो गया है कि किसी के साथ रोमैंटिक तरीके से जुड़ने में दिक्कतें ज्यादा है और संतुष्टी भी कोई नहीं है फिर भी आपकी जिंदगी में कोई एक अलग सा व्यक्ति आने वाला है जो एक बार फिर आपको विपरीत लिंग के लोगों के बारे में दुबारा सोचने पर मजबूर करेगा अपने आपको निराश न होने दे सब्र का फल मीठा होता है और सब्र रखने से आपको भी मीठा फल जरूर मिलेगा आपका धैरे से अब लाभ मिलने लगा है आप एक लंबे समय से इसके लिए इंतजार कर रहे थे जिसके लिए आपने कभी अपनी मेहनत को पीछे नहीं रखा और अवसरों की तलाश करते रहे धीरे धीरे जो आप चाहते थे वो आपको मिल रहा है आप सैयमित रहे इन लाभों का आनंद लें लेकिन साथ ही साथ आसपास के लोगों से बिनम्र रहे आप किसी आत्रा पर जा सकते हैं एवं अपने आपको उपहार दे सकते हैं आज सावधान रहें आपके प्रतिद्वंदी आपके खिलाफ योजनाएं बनाकर आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे लेकिन आप आसानी से उन पर जीत हासल कर पाएंगे मज़ेदार तो यह है कि खुद उन्हें भी आपकी उपलब्धी के लिए आपकी तारीफ करनी होगी इस गंभीर स्थिति को थोड़ा हलका फुलका बनाने के लिए दोस्तों के साथ कुछ समय बिताएं आप आज कुछ अंतर मुकी सा महसूस करेंगे और अपनी खुद की भावनाओं का निरिक्षन करेंगे आपको किसी आंतरिक भावना से यह भी महसूस होगा कि अब कुछ बदलाव की जरूरत है इसके नकारात्मक परिणामों को भी ध्यान में रखें इससे कुछ भी ठीक नहीं होगा इसी लिए अपनी भीतरी शांती बनाए रखकर केंद्रित रहें काम करते हुए आप एक विस्तरित द्रिष्टिकोन को अपनाते हैं यह आपका सकारात्मक पहलू है और इस सप्ताह के अंत में आपका द्रिष्टिकोन मौद्रिक लाब में बदलेगा जोड तोड से बचें और जो भी करें इमानदारी से करें आपके काम की गुणवत्ता आपके काम की मात्रा के बजाए ज्यादा महत्वर रखेगी वफादारी स्वागत योगनिये होगी जो किसी भी मुश्किल स्थिती से आपको बाहर निकल देगी आप हंसी मजाग के मूड में हैं अपनी इस विशेष्टा को बनाए रखें जो आपको मुश्किल समय में भी चिंता मुक्त रखती है आप अपनी सक्रिय प्रवृत्ती के कारण एक बिजनेस डील हासिल करने में काम्याब होंगे कोई आपसे प्रोथसाहन चाहता है उसके मेंटर बन जाई अपने करीबियों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा मचली खाते हुए सावधान रहें अब समय आ गया है कि आपको अपनी शारीरिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए अपने आपको मानसिक तौर पर मजबूत बनाना होगा आपको यह भी समझना होगा कि मानसिक स्वास्थे का शारीरिक स्वास्थे पर काफी प्रभाव पढ़ता है और आप में बेशक किसी भी शारीरिक समस्याओं से पार पाने की मानसिक शक्ति मौजूद है अपनी मानसिक शक्ती में विश्वास रखें आपको चकित कर देने वाले नतीजे मिलेंगे आप सामने वाले को अपनी हसी मजाख से प्रभावित करना चाह रहे हो लेकिन या तो वह आप से प्रभावित नहीं होगा या फिर आप पर यह बात जाहिर नहीं होने देगा शायद आपको उस पर प्रभाव जमाने के लिए कोई और तरीका ढूंडना पढ़ेगा जिसे आप किसी का दिल जीतने का सबसे अच्छा तरीका समझते हैं हो सकता है सामने वाले को पसंद ना आए इसी लिए जरूरत पढ़ डियेने पर उसमें बदलाव लाने के लिए तैयार रहें आज का दिन उन लोगों के लिए सबसे अनुकूल है जो किसी भी स्वास्थिय से संबंधित व्यवसायों में हैं डॉक्टरों, नरसों, चिकितसकों, अस्पताल प्रशासकों और यहां तक की मेडिकल छात्रों की सफलता के लिए आज का दिन उप्युक्त है अगर आप किसी विशेशन से परामर्ष ले रहे हैं तो इस सलाह को माने क्यों कि ये आपके पेशेवर जीवन के लिए इस समय बहुत ही प्रासंगिक होगी आज आप बहुत ही सूजबूच से आगे बहेंगे पुन्य कारियों में आप बढ़ छड़ कर हिस्सा लेंगे अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुन्य के कार्य में भी लगाएंगे वानी की सौम्यता आपको मान सम्मान दिलवाएंगी व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए दिन मिला जुला रहेगा आपको अपनी आय से बढ़ कर धन व्याय करने से बचना होगा अन्य था धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है अपकार्य क्षित्र में कोई महत्वपूर्ण निर्णय किसी के दबाव में आकर ना ले नहीं तो इससे आपको बाद में कोई नुकसान होने की संभावना बंती दिख रही है सुनिए सबकी लेकिन करिए अपने मन की जीहा क्योंकि आपको आपसे बहतर और कोई नहीं जान सकता जो आपको अच्छा लगता है आप वही करिए आज दिन लाब दायक रहने वाला है व्यापार में आप अपने से ज्यादा औरों के कामों पर ध्यान लगाएंगे जिससे आपको नुकसान होने की भी संभावना बंती दिख रही है आपने यदि पहले किसी को धन उधार दिया था तो वह आपको मिल सकता है करियर में आपको कोई अच्छा अवसर मिलने की पूरी संभावना बंते दिख रही है प्रतियोगी परीक्षा में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे आपकी आय बढ़ने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा परिवार में किसी हर्ष वा मांगलिक कारेक्रम का आयोजन हो सकता है जिससे आपके परिवार में खुशियां बनी रहेगी आज का दिन आपके लिए शासन वसत्ता का पूरा लाब लेकर आएगा आपको पैत्रिक संपत्ति संबंधित मामले में जीत मिलती दिख रही है आप अपने कामों में जिम्मेदारी से आगे बढ़े तो आपके लिए बेहतर रहेगा सभी क्षेत्रों में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे आपकी पद वह प्रतिष्ठा में व्रिद्ध होगी आप अपने किसी लक्षे को पकड़ कर चलेंगे तभी आप उसे आसानी से पूरा कर सकेंगे आपको कार्यक्षेत्र में अधिकारियों का पूरा साथ मिलेगा जो जातक राजनीती में कार्यरत हैं उन्हें सावधान रहने की आवश्यक्ता है एक दूसरे के सामने बढ़ छड़ कर बात चीतना करें नहीं तो लोग आपकी बात को इधर उधर लंबा चोड़ा बना कर पेश कर सकते हैं जिससे आपको परेशानी हो सकती है तो इस बात का अवश्य ध्यान रखिएगा आज के दिन आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोंड से अच्छा रहने वाला है आपकी कोई मन की इच्छा पूरी हो सकती है यदि आपने किसी नए काम की शुरुआत भाग्य के भरोसे करेंगे तो उसमें भी आपको सफलता अवश्य मिलेगी विद्यार्थियों के उच्छ शिक्षा के मार्ग प्रशस्त होंगे आपकी नित्रित्व क्षमता में व्रिद्ध होगी कारोबार कर रहे लोगों को अच्छा लाब मिलने से उनके प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा आप कुछ नए लोगों से मेल जोलबागे